Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू reading के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो reading करने वाली हूँ, जानेंगे यूनिवर्स आपके लिए आगे क्या प्लानिंग कर रहे हैं, क्या आपकी किस्मत में लिख रहे हैं, ये सारी बातें जानेंगे। ये प्रेडिक्शन तीन से चार पाँच दिन तक का ही होता है, बहुत ज़्यादा टाइम के लिए मैं नहीं करती हूँ क्योंकि आने वाले टाइम में आपको पता चले कि क्या क्या सिनेरियो आपको देखने को मिल सक सकते हैं और आप किस तरह से you know अपनी लाइफ को प्लान कर सकते हो। तो ये reading बहुत हेल्पफुल है आप सभी लोगों के लिए। तो जल्दी से reading को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि क्या यूनिवर्स आपके लिए प्लानिंग कर रहे हैं या फिर क्या आपके लिए आगे किस्मत में लिख रहे हैं। शुरू करने से पहले गाइज हमेशा की तरह बता दूं, मैं जनरल प्रेडिक्शन है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो सकता है ना हो, so please keep an open mind and ये reading timeless है। जब भी आप यहाँ पहुँच रहे हैं देख लो, हो सकता है आपकी मदद हो जाए। और अगर आपको अपने लिए personal reading book कराना है तो इसका Option है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा Instagram आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप मुझको डीएम कर सकते हैं। प्राइजेस और डिटेल सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। अगर आपको मेरे Instagram अकाउंट तक पहुँचने में दिक्कत आ रही है तो भी मुझे comment सेक्शन में बताइए, मैं आपकी हेल्प करूँगी कैसे आप मुझे वहाँ तक पहुँचेंगे। ठीक है, तो reading को आप स्टार्ट कर लेते हैं। We have the world, universe card ही आ गया हमारे पास। We have five of cups, king of pentacles, three of cups and knight of wands. We have three of wands, nine of pentacles, ace of pentacles, king of swords and justice. Queen of swords का कार्ड यहाँ से है। आपके साथ you know कुछ जस्टिस होगा आने वाले चार पाँच दिनों के अंदर अंदर, क्योंकि यहाँ पे कार्ड बहुत अच्छे आए हैं। मुझे सिर्फ एक ही कार्ड यहाँ पर सही नहीं दिख रहा है, वो है फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी। बाकी सब कुछ अच्छा दिख रहा है, सारे कार्ड्स बहुत पॉजिटिव हैं आप लोगों के लिए। सबसे पहली बात है, हमारे पास सबसे पहले यूनिवर्स का कार्ड है जो कि हमें बता रहे हैं ये वाला कार्ड कि यूनिवर्स आपके साथ है और आगे की जो भी प्लानिंग है उसमें आपको पूरी पूरी डिवाइन की प्रोटेक्शन, ब्लेसिंग और guidance प्रोवाइड की जाएगी। तो आप अकेले नहीं होगे, even though you are alone. ठीक है, आप अलोन हो हो लेकिन फिर भी you know हो सकता है कि आपके आसपास आपके फ्रेंड्स नहीं हैं, आपके रिलेटिव्स नहीं हैं, आपके अपने नहीं हैं, लेकिन यूनिवर्स आपके साथ हैं, डिवाइन की पावर आपके साथ है। और इन सब के होते हुए जब ये सब चीज़ें आपके साथ है तो आपको ज़्यादा घबराने की भी ज़रूरत नहीं है और आप अच्छा ही फील करोगे। लाइक इस five of energy, five of cups की एनर्जी से आप आराम से डील कर जाओगे, इमोशनल विड्रॉल, इमोशनल लॉस में आप नहीं जाओगे, ठीक है। और एक प्रेरणा मिलेगी आपको कि आप अपनी लाइफ में सेलिब्रेशन करें, आप अपनी लाइफ को एंजॉय करें, खुश रहें, अपनी फ्रीडम एंजॉय करें, अपने लिए कुछ अच्छी creative you know ideas implement करें और अपनी ज़िंदगी को और बेटर बनाने के लिए जो भी आप कर सकते हैं वो सब चीज़ें आप सोचेंगे नियर फ्यूचर में। और ये सेलिब्रेशन का कार्ड है, गेट टुगेदर का कार्ड है। अभी मैंने बोला कि हो सकता है कि आपके आसपास आपको कम लोग दिखेंगे, लेकिन you know ये आपकी खुद की एनर्जी है कि आपसे लोग दूर हो रहे हैं, लेकिन आप इतना क्रिएटिविटी लेकर आओगे अपने अंदर और अपने aura को इतना पॉजिटिव करोगे कि आप you know attention attract करोगे। तो वही चीज़ होते हुए दिख, दिख रही है। बहुत ज़्यादा you know practical life में आगे बढ़ रहे हो, काफ़ी अच्छा बैलेंस क्रिएट कर रहे हो। That is why आपके लिए जस्टिस का कार्ड है। कुछ ना कुछ आपके पास्ट कर्मा जो भी आपने किए हैं उसका ही रिवॉर्ड आपको मिलेगा। ब्लेसिंग, मनी, प्रॉस्पेरिटी मुझे आपके लिए दिख रही है। आपको ये ग्रैब करना है। डिवाइन ने तो ये आपके लिए रेडी कर दिया है, लेकिन ये आपको ग्रैब करना है। आप कर लोगे because यहाँ पर किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और आपके हाथ में यही कॉइन है जो यहाँ पे डिवाइन के हाथ में है। देख रहे हैं आप। और देखो इसी, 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 अ, ब्लेसिंग से आपने कितने सारे कॉइन खुद के लिए इम्प्लीमेंट कर लिए, बना लिए, अबंडेंस आपने क्रिएट किया है। तो यानी कि नियर फ्यूचर में अब आपके हालात सुधरेंगे और, अ, आपके प्रोग्रेस मुझे बहुत दूर तक दिख रही है। आपके आज के आइडियाज़ आपको बहुत ज़्यादा you know balance और, अ, बेनिफिट्स देंगे। तो आपके लिए तो अब आगे का जो टाइम आ रहा है वो आपके खुद की पर्सनल ग्रोथ और आपके फाइनेंशियल, अ, जो भी मैं देख रही हूँ, जो भी आपका पर्स-, अ, प्रोफेशनल लाइफ देख रही हूँ, काफ़ी ग्रोथ आप अट्रैक्ट कर रहे हो। काफ़ी अच्छे से आप you know अपने इमोशंस जो भी हैं उनको कंट्रोल करके अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे हो। तो ये एक बहुत अच्छी प्रोग्रेस है, बहुत अच्छा टाइम अब आपको आगे देखने को मिलेगा। कोशिश करना इसी एनर्जी में रहो और साथ ही साथ you know नाम का जाप, मेडिटेशन बहुत जर-, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है मैं फिर से बताती हूँ आपको, क्योंकि हम पूरे दिन में बहुत सारे लोगों से बातें करते हैं, डील करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, तो हमें नहीं पता हम किस किस एनर्जी में, किस किस एनर्जी से हम डील कर रहे हैं। लेकिन पूरे दिन में बहुत सारी एनर्जी आप अपने साथ अपने घर लेकर आते हो, ठीक है। चार लोग आपको देखते हैं, वो, वो देख के क्या बोल रहे हैं, ठीक है, क्या सोच रहे हैं अपने मन में। तो हर, हर इंसान कुछ ना कुछ एनर्जी बनाता है। तो अब आपको नहीं पता वो पॉजिटिव है नेगेटिव है, लेकिन अगर आपने नाम जाप किया, मेडिटेशन किया, तो सब कुछ क्लियर हो जाता है।
जितनी भी नेगेटिविटी थी दूर हो जाती है आपसे। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए पता है जो लोग ये चीज़ें करते हैं उनकी लाइफ में जल्दी जल्दी प्रोग्रेस होती है, चेंजेस आते हैं। आप लोग नहीं करते, आप लोग आलस कर जाते हैं या फिर आपको लगता है कि इन ये सारी चीज़ें वर्क नहीं करती है और इसीलिए आपकी सिचुएशन भी फिर चेंज नहीं होती है। देखो हमारी मेहनत तो है ही, हमारी मेहनत के बिना तो कुछ कभी हो, मतलब कुछ काम बदलेंगे नहीं। मेहनत करेंगे तो बदलाव देखेंगे, तो हम प्रोग्रेस देखेंगे। मेहनत तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, प्राइमरी है, लेकिन प्रार्थना भी अपने आप में बहुत पावरफुल है। आपकी मेहनत प्लस प्रार्थना दोनों मिल जाए तो काम बहुत अच्छे से पूरे हो जाते हैं और स्पीड में हो जाते हैं। इसलिए आपके लिए ये चीज़ें फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। जो कर रहे हैं उनको रिजल्ट दिख रहा है, जो नहीं कर रहे वो वहीं के वहीं हैं या फिर बहुत स्लो प्रोग्रेशन है। तो ये चीज़ें हो रही हैं। और देख लेते हैं। We have solar plexus chakra and we have financial and material changes. देखो चेंजेस तो आ ही रहे हैं नो डाउट, फाइनेंशियली और मटेरियल चेंजेस बिल्कुल आपको नियर फ्यूचर में देखने को मिलेंगे। आपका सोलर प्लेक्सस चक्रा ये आपकी अर्निंग, आपके you know stomach से रिलेटेड होता है। स्टमक हमारी you know basic needs और हमारी अर्निंग को ही रिप्रेजेंट करता है। तो यस, आप इस चीज़ में काफ़ी ज़्यादा बैलेंस क्रिएट कर रहे हो। अच्छी प्लानिंग के साथ अपने सारे जो भी आपके um, खर्चे हैं उन पे कंट्रोल, आपके जो भी you know process है, अगर आपको कुछ फाइनेंशियली कुछ डील हैं जिनको पूरा करना है तो वो चीज़ें आप अच्छे से उसके लिए प्लानिंग कर सकते हो, ठीक है। फिर से हमारे पास थ्री ऑफ कप्स का कार्ड आ गया, ये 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 कार्ड हमारे पास यहाँ से भी आया है, अभी यहाँ पर भी आ गया है और नंबर तीन काफ़ी ज़्यादा इस reading में देखने को मिल रहा है। तो नंबर तीन बैलेंस का नंबर होता है, एंजल नंबर है, और ये नंबर आपको अगर दिखा इस पूरे टाइम में, ठीक है, चार पाँच दिन के अंदर अंदर अगर ये नंबर आपको दिखता रहा दिखता रहा तो मतलब बेनिफिशियल चेंजेस आप अट्रैक्ट कर रहे हो, ठीक है। We have again number five of cups, ये कार्ड फिर से आ गया, बट ये आप हील कर रहे हो, ठीक है, हीलिंग दिख रही है मुझे इस कार्ड में। We have positive movement forward and we have third eye chakra. Wow, आपके चाक्रास बैलेंस होंगे, solar plexus chakra and third eye chakra, and emotional जो भी लॉस में हो उस चीज़ को हील कर लोगे तो ये दो तो आपकी हीलिंग ही हो रही है आने वाले टाइम में। पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड, आप राइट डायरेक्शन में भी आगे बढ़ते हुए दिख रहे हो, तो चेंजेस बहुत अच्छे हो रहे हैं। और इस सभी के साथ मैं सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ देख रही हूँ वो ये है कि यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स आपके साथ है, और यही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ भी मुझे लग रही है आप लोगों के लिए। लग क्या रही है, है ही बिल्कुल। ओके, चलो और देखते हैं। Luck is on your side. जब यूनिवर्स आपके साथ है तो लक कहाँ जाएगा, लक तो आपके साथ आएगा ही आएगा ना। So luck is on your side.
We have adjustments are required. थोड़ा सा एडजस्ट आपको करना पड़ सकता है, ठीक है, थोड़ा सा एडजस्ट करके चलिए, बहुत जल्दी चेंजेस आ रहे हैं। And nothing is yet set in stone, कुछ भी पत्थर पर नहीं लिखा, टाइम चेंज होगा, बहुत चीज़ें ऐसी होगी जो आपको इम्पॉसिबल लगेगी, लेकिन आपको बिलीव करना पड़ेगा कि सब पूरा होगा, सब कुछ अच्छा होगा। So believe in the impossible and you will be fine. <laughs> हाँ, चलो थोड़ा सा अभी लव लाइफ के लिए कुछ भी नहीं आया है, तो मैं यहाँ से देख लेती हूँ क्या आएगा आपके लिए लव लाइफ में। ओके, हमारे पास एक कार्ड अपने आप आया है, हनीमून। अच्छा टाइम अट्रैक्ट कर रहे हो आप अपनी लव लाइफ में भी, काफ़ी अच्छा टाइम अट्रैक्ट कर रहे हो। You deserve love, wow, you are lovable. Healing, oh sorry, healing family issues, family, oh so so interesting. Wedding, this situation involves marriage. Stay optimistic about your love life, calling in your soulmate, reconciliation. Back to back कितने अच्छे कार्ड्स हैं ना। But stay optimistic about your love life, इस पर फोकस करते हैं। और calling in your soulmate, if you are in a soul connection with somebody then you have to be very positive for the certain time because you need it. So you deserve love and some something is, uh, is in the is in the process, so you need to trust it, you need to believe it, and you need to action. ठीक है, you need to take action. So calling in your soulmate means you are you are in a very pure connection. तो इसीलिए मैं कह रही हूँ टेंशन मत लो, divine is with you. So optimistic रहना और खुशी खुशी अपने सारे काम पूरे कीजिए, सब कुछ अच्छा होगा एट द एंड। तो यूनिवर्स की प्लानिंग में तो क्लियर दिख रहा है कि आने वाला टाइम बहुत अच्छा है। तो इस टाइम में नो हेट, नो जेलेसी, कोई रिवेंज वाली भी फीलिंग अपने अंदर मत लाना, क्योंकि रिवेंज लेने की ज़रूरत उन्हें पड़ती है जो वीक होते हैं। ठीक है, आप वीक नहीं हो, आप अच्छे हो। और रिवेंज उनसे लिया, किससे आप रिवेंज लोगे? देखो आपका maturity level, understanding level, spiritual level अलग है, दूसरों का अलग है। कोई आपको कुछ कह रहा है और आपका लेवल बहुत हाई है स्पिरिचुअलिटी में, तो आपको तो कभी गुस्सा आना भी नहीं, नहीं चाहिए, क्योंकि आपको ये फील होगा कि जो ज्ञान मुझे है वो उसे नहीं है, वो ना, नादानी में वो बहुत पीछे है स्पिरिचुअलिटी में। तो ऐसे, ऐसा इंसान अगर आपको कुछ बुरा भला बोलता है तो उस पर गुस्सा नहीं, तरस आता है, दिल से ब्लेसिंग निकलती है कि भगवान इसको भी आप ज्ञान दें, guidance दें कि ये इंसान ठीक हो जाए। जो ना, ना समझी और नादानी ये जो इंसान कर रहा है ये ना करे। तो जो इंसान इतना हील होता है ना, हील्ड हो जाता है, स्पिरिचुअलिटी में आगे बढ़ जाता है, उसे गुस्सा नहीं, फिर उसको तरस आता है दू, दूसरों पे, और उसके लिए वो प्रेयर करना शुरू कर देता है।
तो आई होप कि आपका स्पिरिचुअलिटी का जो लेवल है वो बढ़ रहा है और आपके अंदर बहुत ज़्यादा काइंडनेस आती जा रही है। Okay, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही guys, bye bye, take care.